पर अपना संबोधन दिग्दर्शन एबं आसिर्वचन देने की कृपा करें पुत्राखन की गवर्नर स्रीमती बेवी रानी मौरिया जी मुख्यमंत्री स्रीमान त्रिवेंद्र सी रावज जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गजनजर सी सेखावज जी डक्टर रमेश पुखरियाल निशंग जी, स्री रतनलाल कटारिया जी अन्य अधिकारी गण और उत्राखन के मेरे भाई और बहनो चार धाम की पवित्रता को अपने में समेटे देव भूमी उत्राखन की धरा को मेरा आदर पूर्वक नमन आज मा गंगा की निरमलता को सुनिशित करने वाले छे बड़े प्रोजेक्ट्स का लोकारपन किया गया है इसमें हरिदवार, रिशिकेश, बदरिनात और मुनी की रेती में सीवेट ट्रिट्मेंट प्लांट और मुजियम जैसे प्रोजेक्ट्स भी शामिल है इन तमाम प्रोजेक्ट्स के लिए उत्राखंड के सभी साथियों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों अपसे कुछ दूर देर पहले जब जल जीवन मिशन के खुपशरत लोगों का और मिशन मार दर्शिका का भी विमोचन हुआ है जल जीवन मिशन भारत के गावों में हर घर तक शुद्ध जल पाईप से पहुचाने का यह बहुत बड़ा अभियान है मिशन का लोगों निरंतर इस बात की प्रिर्णा देगा कि पानी की एक एक मुंद को बचाना आवश्यक है वहीं ये मार दर्शिका गाउं के लोगों ग्राम पंचायत के लिए भी उतनी ही जरूरी है जितनी सरकारी मशिनरी के लिए आवश्यक है ये परियोजना की सबलता सुनिश्चित करने का बहुत बड़ा माध्यम है साथियों आज जिस पुस्तक का विमोचन हुआ है उसमें भी विस्तार से ये बताया गया है कि गंगा किस तर हमारे सांस्कृतिक वैभव, आस्था और विरासत तीनों का ही बहुत बड़ा प्रतीक है उत्राखन में उत्गम से लेकर पंच्चिम बंगाल में गंगा सागर तक गंगा देश की करीब करीब आधी आबादी के जीवन को सम्रद्द करती है और इसलिए गंगा की निर्मलता आवशक है गंगा जी की अविरलता आवशक है बीते दशकों में गंगा जल की स्वच्चता को लेकर बड़े बड़े अभियान शुरू हुए थे लेकिन उन अभियानों में न तो जण भागीदारी थी और नहीं दूरदर्शी था नतीज़ा यह हुआ कि गंगा का पानी कभी साफ ही नहीं हो पाया साथ क्यों अगर गंगा जल की स्वच्चता को लेकर वही पुराने तौर तरीके अपनाए जाते तो आज भी हालत उतनी ही बुरी रहती लेकिन हम नई सोच नई अप्रोच के साथ आगे बढ़े हमने नमामी गंगे मिशन को सिरफ गंगा जी की साफ सफाईता की सिमित नहीं रखा बलकि इसे देश का सबसे बड़ा और विस्तरुत नदी समरक्षन कारिकम बनाया सरकार ने चारो दिशाओं में एक साथ काम आगे बढ़ाया पहला गंगा जल में गंदा पानी गिरने से रोकने के लिए सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांटों का जाल बिछाना शुरू किया दूसरा सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट ऐसे बनाये जो अगले 10-15 साल की भी जरुरते पुरी कर सके हैं तीसरा गंगा नदी के किनारे बसे सो बड़े शहरों और पांच हजार गावों को खुले में सौथ से मुक्त करना और चौथा जो गंगा जी की सहायक नदियां है उनमें भी प्रदिर्शन रोकने के लिए पूरी ताकट लगाना साथियों आज इस चौथ अर्फा काम का परिणाम हम सभी देख रहे हैं आज नमामी गंगे कारकम के तहट तीस हजार करोड रुप्य से अधिक की परियोजनाओं पर या तो काम चल रहा है या फिर पूरा हो चुका है आज जिन प्रोजेक्स का लोकारपन किया गया है उनके साथ ही उत्राखन में इस अभियान के तहट चल रहे हैं करीब करीब सभी बड़े प्रोजेक्स पूरे हो चुके हैं हजारों करोड के इन प्रोजेक्स से सिर्फ छे सालों में ही उत्राखन में सीवेज ट्रिट्मेंट की ख्षमता करीब करीब चार गुना हो चुकी है साथियों उत्राखन में तो स्थिती ये थी कि गंगोत्री, बद्रिना, केदार्ला से हरिद्वार तक 130 से जादा नाले गंगाजी में गिरते थे आज इन नालों में से अधिकतर को रोक दिया गया है इसमें रिषिकेश से सटे मुनी की रेती का चंद्रेश्वर नगर नाला भी शामिल है इसके कारण यहां गंगाजी के दर्सन के लिए आने वाले राफ्टिंग करने वाले साथिक नसाथियों को बहुत परिशानी होती थी आज से यहां देश का पहला चार मंजिला सीवेज ट्रिक्मेंट प्लाम शुरू हो चुका है हरीद्वार में भी ऐसे 20 से जादा नालो को बंद किया जा चुका है साथियों प्रयाग राज कुम्ब में गंगाजी की निर्मलता को दुनिया भर के सरद्धालों नोय अनुभव किया था अब हरीद्वार कुम्ब के दवरान भी पूरी दुनिया को निर्मल गंगास्तान का अनुभव होने वाला है और उसके लिए लगातार प्रयास चल रहे है साथियों नमामी गंगे मिशन के तहत ही गंगाजी पर सेंकडो गाटों का सुंद्री करण ये किया जा रहा है और गंगा विहार के लिए आधूनिक रिवर फ्रंट के निर्मान का कारिय भी किया जा रहा है हरीद्वार में तो रिवर फ्रंट बनकर तयार है अब गंगा मुजियम के बनने से यहां का आकर्षन और अतिक बढ़ जाएगा यह मुजियम हरिद्वार आने वाले परियटकों के लिए गंगा से जुड़ी विरासत को समझने का एक माध्यम बनने वाला है साथियों अब नमामी गंगय अभिहान को एक नए स्तरपल ले जाया जा रहा है गंगा जी की स्वच्चता के अलावा अब गंगा से सटे पूरे शेत्र की अर्थेववस्ता और परियावरण के विकास पर भी फोकस है सरकार द्वारा उत्राखन सहीद सभी राज्यों के किसानों को जैविक खेती अविवेदिक पौधों की खेती का लाव दिलाने के लिए व्यापक योजना बनाई गही है गंगा जी के दोनों और पैड़ पहुदे लगाने के साथ ही और्गेनिक फार्मिक से जुड़ा कोरिडोर भी विक्षित किया जा रहा है गंगा जल को बहतर बनाने के इन कारियों को अम मैदानी इलाकों में मिशन डॉल्फिन से भी मदद मिलने वाली है इसी पंद्रा अगस को मिशन डॉल्फिन का एलान किया गया है कि मिशन गंगा जी में डॉल्फिन सरमर्दन के काम को और मजबूत करेगा साथियों आज देश उस दोर से बाहर निकल चुका है जब पानी की तरह पैसा तो बह जाता था लेकिन नतीजे नहीं मिलते थे आज पैसा न पानी की तरह बहता है न पानी में बहता है पर पैसा पाई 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 पानी पर लगाया जाता है हमारी यहां तो हालत यह थी कि पानी जैसा महत्वपुण विशय अनेकों मंत्रालयों और विभागों में बिखरा पड़ा हुआ था इन मंत्रालयों में विभागों में न कोई तानमेल था और नहीं समान लक्ष के लिए काम करने का कोई स्पष्ट दिशा निरदेश नतीजा ये हुआ कि देश में सिंचाई हो और फिर पीने के पानी से जूड़ी समस्या ये निरंतर विक्राली होते गए आप सोचिए आजा दिके इतने वर्षों बाद भी पंदरा करोर से ज़्यादा घरों में पाइप से पीने का पानी नहीं पहुंसता था यहां उत्राखन में भी हजारों गरों में यही हाल था गाओं में पहड़ों में जहां आना जाना तब मुश्किल हो वहां पीने के पानी का इंतजाम करने में सबसे ज़्यादा तकलीप हमारी माताओं को बहनों को बेटियों को उठानी पड़ती थी पढ़ाई छोड़नी पड़ती थी इन समस्याओं को दूर करने के लिए देश की पानी से जुड़ी सारी चुनोतियों पर एक साथ उर्जा लगाने के लिए ही जल्शक्ती मंत्राले का गठन किया गया मुझे खुशी है कि बहुती कम समय में जल्शक्ती मंत्राले ने तेजी से काम संभालना शुरू कर दिया पानी से जुड़ी चुनोतियों के साथ साथ अब ये मंत्राले देश के गाउं में हर घर तक जल पहुँचाने के मिशन में जुटा हुआ है आज जल जीवन मिशन के तहट हर दिन करीब करीब एक लाग परिवारों को शुद्ध पेई जल की सुविदा से जोड़ा जा रहा है सिरफ एक साल में ही देश के दो करोड से ज़्यादा परिवारों तक पीने का पानी पहुँचाया जा चुका है यहां उत्राखन में तो तिवेंद्र जी और उनकी टीम ने एक कदम आगे बढ़ते हुए सिर्फ एक रुपिये में पानी का कनेक्शन देने का बिड़ा उठाया है मुझे खुशी है कि उत्राखन सरकार ने साल 2022 तक ही राज्य के हर घर तक जल पहुचाने का लक्ष रखा है कोरोना के इस कालखन में भी उत्राखन में बिते 4-5 महिने में 50,000 से अधिक परिवारों को पानी के कनेक्शन दिये जा चुके है ये उत्राखन सरकार की प्रतिविद्धता को दिखाता है कमिट्मेंट को दिखाता है साथियों जल जीवन मिशन गाव अव गरीब के घर तक पानी पहुचाने का तो अभ्यान है ही ये एक प्रकार से ग्राम स्वराज को गाव के शसक्तिकर्ण को उसके लिए भी एक नई उर्जा नई ताकत नई बुलंदी देने वाला अभ्यान है सरकार के काम करने में कैसे बहुत बड़ा बड़लाव आया है ये उसका भी उदार है पहले जी सरकारी योजना उपर अक्सर दिल्ली में ही बैठ कर फैसला होता था किस गाव में कहां सोर्स टैंग बनेगा कहां से पाइपलाइन बीचेगी ये सब फैसले जादातर राजधानियों में ही होते थे लेकिन जल जीवन मिशन ने अब इस पूरी परिपाटी को ही बदल दिया है गाव में पानी से जुड़े कौन से काम हो कहां काम हो उसकी क्या तैयारी हो ये सब कुछ पै करने का फैसले लेने का अधिकार अब गावों के लोगों को ही दे दिया गया है पानी के प्रजेक्स की प्लानिंग से लेकर रख रखाओ और संचालन तक पूरी व्यवस्ता ग्राम पंचायत करेगी पानी समितिया करेंगी पानी समितियों में भी 50 प्रतिशत गाव की बहने हो गाव की बेटिया हो ये भी सुनिश्चित किया गया है साथियों आज जिस मारदर्शिका का विमोचन किया गया है वो इनी बहनों बेटियों पानी कमीटी के सदस्यों पंचायत सदस्यों के सबसे जादा काम आने वाली है एक प्रकार की मारदर्शिका है और मेरा पक्का विश्वास है पानी की कठिलाई क्या होती है पानी का मुल्डे क्या होता है पानी की आवश्यक्ता कैसे सुविदाव और संकर दोनों लाती है इस बात को हमारी माताएं बहने जितना समझती है शाहिदी कोई समझता है और इसलिए जब इसका पूरा कारोबार म बहनों के हाथ में जाता है तो बड़ी संवेदन सिल्टा के साथ बड़ी जिम्मेदारी के साथ वे इस काम को निभाती हैं और अच्छे परणाम भी देती हैं ये गाउं के लोगों को एक मार दिखाएगी ये किताम जो बनाई है वो छोटे मोटे निर्णे करने में फैंसले ल एक अवसर दिया है अवसर अपने गाउं को पानी की समस्याओं से मुक्त करने का अवसर है अपने गाउं को पानी से भरपूर करने का मुझे बताया गया है कि जल जीवन मिशन इस 2 अक्तूबर गांदी ज़न्ती से एक और अभ्याम शुरू करने जा रहा है सौ दिन का एक विशेश अभ्यान जिसके तहट देश्ट के हर स्कूल और हर अंगनवाडी में नल से जल को सुनिश्चित किया जाएगा मैं इस अभ्यान की सबलता की शुब कामना देता हूँ और मैं राज्य सरकारों से भी आगरह करता हूँ कि करने जैसा पवित्र काम है राज्य सरकारे भी पूरी तरह इस जिम्मेवारी को अपने कंदे पर उठाएं और इस काम को सौ दिन में हम पुरा करके दिखाएं साथियों नमामी गंगे अभ्यान हो जल जीवन मीशन हो स्वच्छ भारत अभ्यान हो ऐसे अनेक कारकम बीते छे सालों के बड़े रिफॉर्म का हिस्सा है यह ऐसे रिफॉर्म है जो सामान्य जन के जीवन में सामाजी की वबस्ता में हमेशा के लिए सार्थक बरलाव लाने में मददगार है बीते एक डेड़ साल में तो इसमें और ज्यादा तेजी आई है अभी जो सौसत का सत्र खत्म हुआ है इसमें देश की किसानों, स्रमीकों और देश के स्वास्त से जुड़े बहुत बड़े-बड़े सुधार किये गए हैं इन सुधारों से देश का स्रमीक ससक्त होगा, देश का नवजवान ससक्त होगा, देश की महलाएं ससक्त होगी देश का किसान शसक्त होगा लेकिन आज देश देख रहा है कि कैसे कुछ लोग सिरफ विरोध के लिए विरोध कर रहे हैं साथियों अपसे कुछ दुन पुर्व देश ने अपने किसानों को अनेक बंधनों से मुक्त किया है अब देश का किसान कहीं पर भी किसी को भी अपनी उपज बेच सकता है लेकिन आज जब केंदर सरकार किसानों को उनके अधिकार दे रही है तो भी ये लोग दिरोध पर उतर आए है ये लोग चाहते हैं कि देश का किसान खुले बाजार में अपनी उपज नहीं बेच पाएं ये लोग चाहते हैं कि किसान की गाड़िया जबत होती रहें उनसे वसुली होती रहें उनसे कम कीमत पर अनाज खरीद कर बिचोलिय मुनाफ़ा कमाते रहें ये किसान की आजादी का विरोध कर रहें जिन सामानों की उपकरोनों की किसान पूजा करता है उन्हें आग लगा कर ये लोग अब किसानों को अपमानित कर रहें साथ क्यों बरसों तक ये लोग कहते रहें MSP लागू करेंगे MSP लागू करेंगे लेकिन किया नहीं MSP लागू करने का काम स्वामिनाथन कमिशन की इच्छा के नुसार हमारी ही सरकार ने किया आज ये लोग MSP पर ही किसानों में भ्रम फ़ला रहे हैं देश में MSP भी रहेगी और किसानों को कही पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी भी रहेगी लेकिन याजादी कुछ लोग बरदास्त नहीं कर पा रहे हैं इनकी काली कमाई का एक और जरिया समाप्त हो गया है इसलिए इने परेशानी है साथियों करोना के इस कालखण में देश ने देखा है कि कैसे डिजीटल भारत अभ्यान ने जनदन बैंक खातों ने रुपे काण ने लोगों की कितनी मदद की है लेकिन आपको याद होगा जब यही काम हमारी सरकार ने सुरू किये थे तो ये लोग इनका कितना विरोध कर रहे थे इनकी नजरों में देश का गरीब देश के गाउं के लोग अनपड़ थे अज्ञानी थे देश के गरीब का बैंक खाता खुल जाएं वो भी डिजीटल लेंदेन करें इसका इन लोगों ने हमेशा विरोध किया साथियों देश ने ये भी देखा है कि जब वन नेशन वन टैक्स की बात आई जीएश्टी की बात आई तो फिर ये लोग फिर भी रोध कर नेगले बैदान में आगे जीएश्टी की वजह से देश में घरेलू सामानों पर लगाने वाला टैक्स बहुत कम हो गया है जादा तर घरलू सामाने रसोई के लिए जरूरी चीजों पर टैक्स अब या तो नहीं है या फिर पांच प्रतिशत से भी कम है पहले इनी चीजों पर जादा टैक्स लगा करता था लोगों को अपनी जेब से जादा पैसे खर्च करने पड़ते थे लेकिन आप देखिए इन लोगों को GST से भी परेशानी यह उसका मजाग उड़ाते हैं उसका विरोध करते हैं साथ यह लोग न किसान के साथ है न नव जमान के साथ और नहीं देश के वीर जमान के साथ है आपको याद होगा जब हमारी सरकार वन रैंग वन पैंशन लाई उत्रा खंड के हजारों पुर्वसैनिकों को भी उनका अधिकार दिया तो यह लोग इसका भी विरोध कर रहे थे वन रैंग वन पैंशन लागू करने के बाद से सरकार वन पुर्वसैनिकों को लगभग 11,000 करोड रुपिये एरियर के तो दे चुकी है यहां उत्रा खंड में भी एक लाग से जाना पुर्वसैनिकों को इसका लाब मिला है लेकिन इन लोगों को वन रैंग वन पैंशन लागू किये जाने से हमेशा दिक्कत रही है इन लोगों ने वन रैंग वन पैंशन का भी विरोध किया साथियों बरसों तक इन लोगों ने देश की सेनाओं को देश की वायू सेना को ससक्त करने के लिए कुछ नहीं किया वायू सेना कहती रही कि हमें आधुनिक लड़ा को विमान चाहिए लेकिन लोग वायू सेना की बात कभी नहीं सुनी उसको नजर अंदाज करते रहे जब हमारी सरकार ने सीथे फ्रांस सरकार से रफाइल लड़ा को विमान का समझोता कर लिया तो इनको फिर दिक्कत होने लगी भारतिय वायू सेना के पास रफाइल विमाना ये भारतिय वायू सेना की ताकत बड़े ये इसका भी विरोध करते रहे मुझे खुशी है कि आज रफाइल भारतिय वायू सेना की ताकत बड़ा रहा है अंबादलाज से लेकर के लेह तक उसकी गर्जना भारतिय जाबाजों का हांसला बढ़ा रही है साथियों चार साल पहले का यही तो वो समय था जब देश के जाबाजों ने सर्जिकल स्ट्राइट करते हुए आतंग के अड्डों को तवा कर दिया था लेकिन यह लोग अपने जाबाजों के साहस की प्रसौंसा कर रहें के बजाएं उनसे ही सर्जिकल स्ट्राइट के सबूत मांग रहे थे सर्जिकल स्ट्राइट का भी विरोध करके यह लोग देश के सामने अपनी मंसा अपनी नियत साप कर चुके हैं देश के लिए हो जो भी काम हो रहे हो हर काम का विरोध करना इन लोगों की आदत हो गई है उनकी राजनीती का एक मात्र तरीका यह यह है बस विरोध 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 आप याद करिए बारत की पहल पर जब पूरी दुनिया आंतर राश्रिय योग दिवस मना रही थी पूरे विश्व में भारत गर्व कर सकता है योग पहुंच चुका है तो ये भारत में ही योग का विरोध कर रहे थे जब देश की सेंकड़ों रियासतों को जोड़ने का काम एक्तिहासिक काम करने वाले भारत की एक्ता को मजबूत करने का काम करने वाले सरदार वल्लब भाई प्रटेल की दुनिया की सबसे उची प्रतिमा का नावरण हो रहा था तब भी ये लोग इसका विरोध कर रहे थे आज तक इनका कोई बड़ा नेता स्टेज ये विनिटी के दर्शन करने नहीं गया है क्यों क्योंकि उन्हें विरोध करना है साथ क्यों जब गरीवों को दस प्रतिशत आरक्षन का फैसला हुआ तब भी ये इसके विरोध में खड़े थे जब 26 नवेंबर को सम्विधान दिवस मनाने की बात आई तब भी ये इसका विरोध कर रहे थे डॉक्टर बाबा साब अमेड करका विरोध कर रहे थे साथ क्यों पिछले महिने ही आयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए भूमी पुजन किया गया है ये लोग पहले सुप्रिम कोट में राम मंदिर का विरोध कर रहे थे फिर भूमी पुजन का विरोध करने लग गए हर बदलती हुई तारीक के साथ विरोध के लिए विरोध करने वाले ये लोग देश के लिए समाज के लिए और प्रसंगिक होते जा रहे हैं इसकी छटपटा हाँच है बेचेनी है हताशा है निराशा है एक ऐसा दल जिसके एक परिवार की चार-चार पीडियां जिसने देश पर राच किया वो आच दूसरों के कंदों पर सवार होकर देश हिस से जुड़े हर काम का विरोध करवाकर अपने स्वार्थ को सिद्ध करना चाहता है साथ क्यों हमारे देश में अनेकों ऐसे छोटे-छोटे दल है जिने कभी सत्ता में आने का मोका नहीं मिला अपनी स्थापना के लेकर अब तक उन्होंने जानदातर अपना समय विपक्षमें ही बिताया है इतने वर्षों तक विपक्षमें बैटे के बावजूद उन्होंने कभी देश का विरोध नहीं किया देश के खिलब काम नहीं किया लेकिन कुछ लोगों को विपक्षमें बैटे कुछ वर्षी हुए है उनका तौर तरीका क्या है? उनका रवया क्या है? वो आज देश भली भाती समझ रहा है, देश उसको बहुत बारीकी से देख रहा है इनकी स्वार्थनीती के बीच आत्मनिर्भर भारत के लिए बड़े रिफॉर्म्स का ये सिलसिला, देश के संसाधनों को बहतर बनाने का ये सिलसिला, देश हित में हैं, देश की गरीबी से मुक्ति के अभियान के लिए हैं, देश को ताकतवर बनाने के लिए हैं, और ये नि पर फिर आप सभी को विकास के सभी प्रोजेस के लिए मेरी तरफ से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और फिर से मैं यही आगरह करूंगा आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, बाबा के दार की कुरुपा हम सभी पर बनी रहें, इसी कामना के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद, जय गंगे! बहुत-बहुत धन्यवाद, सर. बहुत laugh बहुत